Hello friends, welcome to my channel. आज हम आपको इस वीडियो में बनाना बताएंगे ये पफ वाला डिज़ाइन कैसे बनता है। ये इस तरीके से ये flower बनता है। देखिए मैंने दो कलर में बनाया है, आप चाहे तो एक कलर में भी बना सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने ये crochet हुक लिया है, 3.5 एम एम का लिया है और 3 प्लाई की वूल ली है। तो सबसे पहले हम नोट लगाएंगे, चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः चेन बनाएंगे। फिर हम फर्स्ट वाली चेन में crochet हुक डालेंगे और स्लिप स्टिच बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से बन गया है। अब देखिए एक और ये दो, दो चेन लेंगे। फिर हम इस होल में crochet हुक डालेंगे, धागा लेके फिर इसको लंबा खींचेंगे। ये हम पफ बना रहे हैं, देखिए कैसे बनता है। फिर से हम धागा लेंगे crochet पे, इस तरीके से डालेंगे, फिर खींचेंगे। ठीक है, दो बार हो गया। फिर से धागा लेंगे, फिर से डालेंगे, तीन, फिर से धागा लिया, ये चार, चार बार हमने निकाल लिए। फिर देखिए इस तरीके से सबको निकाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से। फिर से हम इसी होल में एक और पफ और बनाएंगे। ये देखिए थोड़ा सा इसको लंबा खींचेंगे और यहाँ पे फिंगर रखेंगे कि ये हमारा लूज ना हो। फिर से धागा लेंगे, फिर से हम crochet हुक डालेंगे, दो बार हो गया, ये तीन, फिर से धागा लिया और ये चार, चार बार निकाल लिया। फिर हम धागा लेंगे, फिर सबको एक साथ निकाल देंगे और एक इसको बंद कर देंगे। फिर से हम इसमें crochet हुक डालेंगे, धागा लेके ढीला रखेंगे, थोड़ा सा लंबा रखेंगे इसको। फिर से धागा लिया, crochet हुक डाला, फिर से निकाला, दो हो गया। फिर से धागा लिया, निकाला, फिर से लिया, निकाला। ये देखिए ये हो गए। और फिर हम इस तरीके से सबको निकाल देंगे और इसको बंद कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से तीन पफ मैंने बना लिए हैं। फिर से हम धागा लेंगे, एक, फिर से धागा लिया, दो, फिर से धागा लिया, ये तीन, फिर से लेंगे चार, चार बार निकालेंगे, फिर हम इसको बंद कर देंगे इस तरीके से, पूरे सबको निकाल देंगे, फिर ऊपर से ऐसे बंद कर देंगे। फिर से धागा लेंगे, एक, फिर से धागा लिया, दो, तीन, चार, चार बार धागा लेंगे, चार बार हम बना के फिर निकाल देंगे इस तरीके से, बंद कर देंगे। ये हमारा पफ बन गया। फिर से धागा लिया, एक, दो, ये देखिए यहाँ पे फिंगर रखेंगे, फिर धागा लिया, तीन, फिर से धागा लिया, फिर हम इसमें फिर निकालेंगे, चार हो गया, फिर से सबको निकाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से। फिर से धागा लिया, फिर से पफ बनाएंगे, एक, दो, फिर से तीन, धागा लिया, ये चार, चार पफ बना लिए, चार बार निकाल लिया, बंद कर देंगे। ये हमारा पफ बन गया। ये देखिए इस तरीके से। फिर से एक धागा लिया, दो, फिर से तीन, धागा लिया, ये चार, चार बार निकाल लिया, फिर से हम सबको निकाल देंगे। ये देखिए फिर से धागा लिया, निकाल दिया। ये देखिए सिंपल है, आप बनाना स्टार्ट करेंगे तो आपकी समझ में आ जाएगा, आप आराम से बना सकते हैं। ये देखिए ये हमारा बन गया है। अब एक, एक पफ और बनाएंगे। एक हो गया, दो बार धागा लिया, तीन, फिर से धागा लिया और लास्ट ये चार, चार बार निकाल दिया, सबको फिर से एक साथ निकाल देंगे। फिर यहाँ पे जो हमने चेन ली थी यहाँ पे, इसमें हम crochet हुक डाल के स्लिप स्टिच बना देंगे। ये देखिए इस तरीके से बन गया हमारा, बहुत इजी है। ये देखिए फिर अब हम दूसरा कलर लगाएंगे। आप चाहे तो एक कलर में ही बना सकते हैं, मैं इसमें दो कलर का बना के दिखाऊंगी। मैंने इसमें रेड कलर लगा लिया है। अब देखिए क्या करेंगे, एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे, फिर वापस इसी में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर पास वाले में बनाएंगे एक, दो, तीन। तीन चेन लेके वापस इसी में सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। ये देखिए, पास में फिर से बनाएँगे। एक, दो, तीन। तीन चेन लेके फिर वापस इसी में सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। ये जो पफ है ना, इसमें बनाना है, इसमें बनाना है, फिर हम इसमें बनाएँगे। ये देखिए, पास वाले में फिर से बनाएँगे, crochet डालेंगे, फिर हम एक, दो, तीन तीन चेन लेके फिर वापस इसी में सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। दोनों फंदे एक साथ ही निकालेंगे, फिर पास वाले में फिर से बनाएँगे। एक, दो, तीन तीन चेन लेके फिर वापस इसी में बनाएँगे, फिर पास में, पास वाले में फिर से बनाएँगे। एक, दो, तीन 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 चेन लेनी है, वापस इसी में सिंगल क्रोशिया बनाएँगे, फिर पास वाले में फिर से बनाएँगे। एक, दो, तीन तीन चेन लेके वापस इसी में सिंगल क्रोशिया बनाएँगे, फिर बनाएँगे चेन बनाएँगे। एक, दो, तीन, तीन चेन लेके फिर वापस इसी में, ये देखिए सिंगल क्रोशिया बनाया, फिर हम एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे, वापस इसी में सिंगल क्रोशिया बनाएँगे, फिर इसमें बनाएँगे। एक, दो, तीन, तीन चेन लेके वापस इसी में सिंगल क्रोशिया बनाएँगे, फिर हम इसमें भी बनाएँगे पास वाले में। एक, दो, तीन, तीन चेन लेके वापस इसी में बनाएँगे सिंगल क्रोशिया, फिर यहाँ पे आके हम इसको स्लिप स्टिच बना के ज्वाइन कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से बन के रेडी हो गया है। ये बहुत प्यारा बना है। ये देखिए ये हमारा पफ वाला डिज़ाइन बन गया है। ये देखिए आप इस कलर में भी ऐसे बना सकते हैं, बीच में कोई कलर और लगा के और ऐसे डिज़ाइन बना सकते हैं दो कलर का, ये ऐसे कॉम्बिनेशन करके बना सकते हैं। ये देखिए मैंने इस कलर में बनाए हैं, ये देखिए ये बनाए हैं मैंने, बहुत प्यारे लगते हैं। ये बना के आप इसको ज्वाइन करके आप थाल पोज बना सकते हैं, टेबल कवर भी बना सकते हैं, कुछ भी बना सकते हैं, कोई भी चीज़ बना सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके बाय, थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो में।